नमस्कार दोस्तों, घर में ऐसी कुछ छोटी छोटी बातें होती हैं जिन्हें हम अक्सर इग्नोर कर देते हैं। इनमें से एक है रात को सोते समय किचन साफ न करना या बर्तन जूठे छोड़कर सो जाना, और इसी वजह से हमारी लाइफ में परेशानियां आनी शुरू हो जाती है। और जब हम परेशान होने लगते हैं तो किस्मत को कोसते हैं या फिर भगवान को, जबकि परेशानी की वजह हम खुद होते हैं। ऐसे में यदि वास्तु और ज्योतिष से जुड़ी कुछ नियमों को अगर रोजमर्रा की जिंदगी में अपना लेते हैं तो निश्चित ही घर में सुख शांति, साथ ही लक्ष्मी जी की हमेशा विशेष कृपा बनी रहेगी। तो आइए आज अपने एस्ट्रोलॉजर से कुछ टिप्स लेते हैं जिनसे आप जीवन को खुशहाल बना सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, ओम शिव ओम शिव ओम शिव। दोस्तों, वास्तु हमारे जीवन को हर क्षेत्र से प्रभावित करता है। हम जाने अनजाने में कुछ ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिनका नुकसान का हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होता। जैसे घर में रात्रि के समय जूठे बर्तन का ढेर लगा के सो जाना, ये राहु ग्रह को पीड़ित करता है, जिससे राहु ग्रह खराब होते हैं। राहु ग्रह की चाल बिगड़नी शुरू हो जाती है अगर आप रात्रि को जूठे बर्तन छोड़ के सोते हैं तो। ध्यान रखें दोस्तों, आपको पहला काम क्या करना है, अपने बेडरूम में भी कोई भी जूठा बर्तन नहीं छोड़ना है। सोने से पहले किचन में से किचन की अच्छी तरह सफाई करके सोएं। एक भी बर्तन अगर जूठा आपके घर में रह जाता है तो वो वास्तु दोष उत्पन्न करता है, उससे राहुदेव अप्रसन्न होते हैं। और राहुदेव आपके घर में साउथ वेस्ट डायरेक्शन के स्वामी हैं, अर्थात आपके जीवन को सुधारने का काम राहुदेव का है, जीवन स्तर को ऊपर लेके जाने का काम राहुदेव का है। अगर आपके जाने अनजाने में भी आप ऐसी गलती कर रहे हैं तो आप राहुदेव की दिशा को खराब कर रहे हैं। कुंडली में चाहे दस योग अच्छे बने हो, दशा अच्छी लगी हो, वर्षफल अच्छा लगा हो, परंतु अगर आप ये गलती कर रहे हैं तो आप राहुदेव की पीड़ा से पीड़ित रहेंगे। कभी भी जाने अनजाने में भी रात्रि को बर्तन जूठे बिल्कुल ना छोड़ के सोएं। ऐसा करने से अब इससे परेशानी क्या आएगी, हम इस पे अब चर्चा करेंगे। दोस्तों, पहली बात, आपकी फैमिली के अंदर कभी भी किसी भी मुद्दे के ऊपर एक मत कभी नहीं हो पाएगा। घर में बहस ज़्यादा होगी, वाद विवाद का वातावरण हमेशा ही बना रहेगा। दूसरा पॉइंट, घर के अंदर तनाव की स्थिति बनी रहेगी। पिता पुत्र की नहीं सुनेगा, मियाँ बीबी में आपसी तनाव बना रहेगा। सभी अपने आप को डोमिनेट करने का प्रयास करेंगे।
तीसरा बात, व्यापारिक स्थिति डे बाय डे डाउन हो जाएगी। मार्केट में आपकी झूठी अफवाहें फैलनी शुरू हो जाएंगी, मार्केट में से बुरी खबरें आनी शुरू हो जाएंगी। दोस्तों, ये बात बड़ी सामान्य सी लगती है, जूठे बर्तन छोड़ के रात को सोना, परंतु ये भयानक वास्तु दोष उत्पन्न करती है। हमने बहुत परिवार ऐसे देखे हैं, संपन्न परिवार थे, क्या कारण हुआ, क्या वजह हुई कि सारे का सारा परिवार ऐसी स्थिति में पहुंच गया जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। सेवा बहुत बढ़िया है, वर्षफल अच्छे हैं, दशा अच्छी है, परंतु वास्तु दोष, ये जो नकारात्मक ऊर्जा हमारे घर में उत्पन्न होती है, ये हमें संसार में, समाज में कहीं ना कहीं से बुरे परिणाम दर्शाती है। इसलिए ध्यान रखें, कभी भी जूठे बर्तन रात को छोड़ के ना सोएं, उन्हें साफ करें, उनको उनकी जगह पे सजा के रखें। ऐसा करने से आपके जीवन में अचानक ही परिवर्तन होना शुरू हो जाएगा, रुके कार्य बनने शुरू हो जाएंगे, रुके धन की प्राप्ति होगी, परिवार का वातावरण बहुत ही अच्छा हो जाएगा, सौम्य हो जाएगा, वाद विवाद से आप हमेशा ही दूर रहेंगे। दोस्तों, इस जानकारी को अपनाएं, औरों को भी शेयर करें, हमारे चैनल को शेयर करें, लाइक करें। हम आशा करते हैं आप इस वीडियो को लाइक भी करेंगे और शेयर भी करेंगे। नमस्कार दोस्तों, ओम शिव, ओम शिव, ओम शिव।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।